जय जैन बंधुओं, मैं ravi_jainguruji। आज बुधवार और सर्वार्थ सिद्धि योग। देखिए, हमें कोई भी नया कार्य आरंभ करना होता है तो हम सर्वार्थ सिद्धि योग में आरंभ कर सकते हैं। और अब बात करते हैं आज के राशिफल की। मेष राशि वाले प्रॉपर्टी में भाग्य साथ दे सकता है, प्रयास करेंगे तो निश्चित रूप से सफल होंगे। क्या करें? ओम ह्रीं श्री नमो सिद्धाणम की एक माला हल्की आवाज में फेरें। वृषभ राशि वाले क्रोध को काबू में रखें, व्यापार में परेशानी हो सकती है। क्या करें? लाल दाल का दान करें, 250 ग्राम या उससे अधिक कितनी भी। मिथुन राशि वाले दिन अच्छा है, लेकिन तनाव से बचना बहुत जरूरी। क्या करें? 9 बार नमोकार महामंत्र हल्की आवाज में पढ़ें। कर्क राशि वाले परिजनों के साथ समय व्यतीत करें, खुश रहें, खुश रहने का प्रयास करें। क्या करें? छोटे बच्चों को उपहार भेंट करें। सिंह राशि वाले वाहन बिल्कुल भी तेज ना चलाएं, स्वास्थ्य को लेकर गंभीर रहें। क्या करें? ओम ह्रीं श्री पार्श्वनाथ जिनेन्द्राय नमः की एक माला फेरें। कन्या राशि वाले आलस्य से बचें, यात्रा का योग बनता है। क्या करें? श्री चंद्रप्रभु चालीसा 3 बार हल्की आवाज में पढ़ें। तुला राशि वाले विरोधियों से दूरी बनाएं, खटास और बढ़ सकती है। क्या करें? 15 मिनट का मौन 2 बार रखें। वृश्चिक राशि वाले अपने विवेक से कार्य करें, जल्दबाजी पर कंट्रोल करें, जल्दबाजी बिल्कुल ना करें। क्या करें? बुजुर्गों की सलाह से किसी निर्णय पर पहुंचें। धनु राशि वाले खर्च ज़्यादा हो सकता है, खर्च पर अंकुश लगाने का प्रयास करें। क्या करें? श्री विमलनाथ जी का चालीसा एक बार पढ़ें। मकर राशि वाले सेवकों से आज नुकसान की आशंका, सावधान रहना बहुत जरूरी। क्या करें? गरीबों में भोजन के लिए यथासंभव धन बांटें। कुंभ राशि वाले कोर्ट कचहरी से बचें, समय कमजोर है। क्या करें? श्री मुनि सुब्रतनाथ जी का ध्यान करें, चालीसा पढ़ें। मीन राशि वाले रुके कार्यों में तेजी आ सकती है, प्रयास ठीक दिशा में करना जरूरी। क्या करें? रोली का टीका माथे पर लगाएं।
राशिफल के पश्चात बंधुओं, अब बात करते हैं आज की सलाह की। देखिए, आज की सलाह में ध्यान रखें, अगर आप जॉब करते हैं, नौकरी करते हैं और आप अपना स्थानांतरण चाहते हैं, ट्रांसफ़र चाहते हैं, तो आपको चाहिए आप अपने मकान के उत्तर पश्चिम का जो कमरा होता है, जिसको वायव्य बोलते हैं, उसमें अगर कोई कमरा है तो वो आप अपना बेडरूम बनाएं। अगर आप ऐसा करेंगे तो आपका मनचाहे स्थान पर ट्रांसफ़र होने का योग जल्द बनेगा। और अब बात करते हैं आज की मेल की। ये मेल हमें भेजी है रौनक जैन जी ने धुले महाराष्ट्र से। लिखते हैं, गुरुजी चरण स्पर्श, मेरी उम्र 18 वर्ष है और मैंने इंटर के पेपर दिए हैं, आगे मुझे क्या करना चाहिए? मेरा मन द्विधा में है। कभी मेरा मन करता है कि मैं अभी से व्यापार शुरू कर दूं और कभी मेरा मन करता है कि मैं अभी और आगे पढ़ूं, तो मुझे क्या करना चाहिए? कृपया कुंडली का अवलोकन कर मुझे अवश्य बताएं। देखिए रौनक जी, मैं आपको बता दूं, आपको अभी कुछ भी नहीं सोचना है, केवल और केवल अपनी पढ़ाई में मन लगाएं। देखिए, अभी वर्तमान में आपकी कुंडली में केतु की महादशा चल रही है और जब केतु की महादशा चलती है तो ऐसे में बच्चे का मन बहुत चंचल हो जाता है। तो आपको चाहिए कि आप पार्श्वनाथ स्तोत्र रोजाना पढ़ें, ओम ह्रीं श्री पार्श्वनाथ जिनेन्द्राय नमः की एक माला फेरें और श्री भक्तांबर स्तोत्र का छठे नंबर का काव्य रोजाना छः बार सुबह और शाम पढ़ें। अगर आप ऐसा करेंगे तो निश्चित रूप से आपका मन पढ़ाई में लगेगा और आपको केवल पढ़ाई ही अभी करनी है। और बंधुओं, इसी के साथ आपकी भी कोई समस्या है तो आप हमें मेल कर सकते हैं। हमारी मेल आईडी लगातार फ्लैश हो रही है। आपका दिन शुभ और मंगलमय हो, इसी भावना के साथ आप सभी को जय जिनेंद्र।